हलो दोस्तों अगें स्वागत है आपका मेरे इस यूटूब चैनल में एक बार फिर आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपका कोई यार दोस्त फैमिली मेंबर या कोई भी आपको वाट्साप पे मेसेज करता है और अगर वो आपके मेसेज के देखने से पह तो उस डिलीटेड मेसेज को आप बड़े आसानी से कैसे देख पाएंगे तो वीडियो के साथ लास टक बने रहेंगे अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना तथा इस ट्रीक को आप जरूर यूज करना अगर आपको भी कोई मेसेज कर और message delete कर देता है तो आप उसके message को आसानी से देख पाएंगे तो देर ना करते हुए चलिए वीडियो को start करते हैं इसके लिए आपको चले जाना है आपके mobile के play store में वहाँ से आपको एक software download करने पड़ेगे तो चलिए मैं detail आपको बता देता हूं कि software कैसे download करेंगे और इसमें क्या-क्या setting करने पड़ती है तो आ गए हम अपने mobile के play store में यहाँ पर आपको just simple type करना है noti save नोटी save लिख के जैसे हैं आप search करेंगे तो यहाँ पर एक application खोल के आगी उपर में देखे कुछ इस टाइप के interface होती है इस application की इसको आपको जाके simple सा install पर करके install कर लेना है यह ज्यादा MB की file नहीं है मात्र 9 MB की file है तो इसे आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं 9 MB की file है यह दो से तीन सेकेंड लेगी download होने में तो चलिए हम लोग wait कर लेते हैं इसके बीच इस application की link मैं video के description box में भी डाल दूँगा तो वहां से आप direct जाके इसे install कर पाएंगे देखिए कुछ इस type का open करने पर interface आपको खूलेगी यहां से आपको इसको next कर देना है इसको भी next कर देना है और इसको allow कर देना है यहां पर click करके on कर देंगे on करने के बाद वापस फिर से एक बार back चलेंगे back जाने के बाद यहां पर देखिए allow का option आएगा तो इसको आपको ok कर देना है जैसे आप ok करेंगे तो यह loading होने में अपना कुछ time लेगा और load होने के बाद कुछ इस type का interface आएगा यहां से आप को next करना है और next करने के बाद यहां पर देखिए सारे बुलोग allow है तो इसको आपको एक बार own करना है उसके बाद एक बार off कर देना है off करने के बाद again यहां से हम लोग back चलेंगे उपर पर area mark पर किलिक करके back चल जाएंगे और यहां पर आपकी complete setting हो चुकी है इसको next करेंगे इसको next करेंगे और इसको और एक बार next कर देंगे तो यहां से हमारी setting perfectly complete हो चुकी है तो अब यह application काम कैसे करती है तो इसके लिए आ इसको delete करके demo के तोर पर देखेंगे कि क्या यह application सच में काम करती है या नहीं तो 2-3 message में type करता हूं और इसको यहां send करता हूं चलिए net of the to own कर देता हूं इसको यहां पर और एक-2 message हम लोग type कर लेते हैं और इसको send करते हैं देख पा रहे हैं यहां पर send हो रही और इस पर अगले वाले पर मेसेज रिसीब भी हो रही है और एक दो मेसेज कर लेते हैं चल यह मेसेज हम लोगों ने इतना कर दिया इसको पहले अब तो सलेक्ट कर लेते हैं और मेसेज को डिलीट फॉर एवरिवन करके देखते हैं select करने के बाद इसे delete for everyone पे click करते हैं तो इस तरह से हम लोगों ने ये message जो कि हम लोगों ने send किया था इसे delete कर दिया है तो यहाँ पर देख सकते हैं पहले वाले phone पे हम लोग check करेंगे कि क्या ये trick search में काम कर रही है या नहीं तो देख सकते हैं यहाँ हम लोगों ने 5 message किये था और 5 डिलिट हो गई है ये so कर रही है तो अब जाते हैं उस application पे और देखते हैं कि ये जो message delete हुई थी वहाँ so कर रही है कि नहीं तो open करते हैं इसको open करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो message हम लोगों ने अभी फिलाल delete किया है वो perfectly so हो रही है देखिए यह वो सारे message थे जो कि हम लोगों ने इस मुआले mobile से send करके delete for everyone किया था तो यह थी trick और यह अच्छे तरह से work कर रही है तो आप इस trick को use कर सकते हैं और delete message को देख सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छे लगी हैं तो please अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और bell icon का button प्रेस करना नहीं भूलेगा